गाइस यदि आप लोग अपने फ़ोन में एक इंपॉर्टेंट काम कर रहे हो या फिर कोई इंपॉर्टेंट ऐप्स वगैरह यूज कर रहे हो या तो फिर अपने गर्लफ्रेंड से चैटिंग वगैरह कर रहे हो और उस टाइम भाई आपका कोई हरामी दोस्त आ जाता है एकदम अचानक से, तो आप लोग क्या करते हो ना, नॉर्मली ऐसे सब कुछ जल्दी जल्दी कट करते हो और फ़ोन का ऐसे स्क्रीन लॉक करके रख देते हो। लेकिन भाई आपका दोस्त मानने वाला तो है नहीं, वो ऐसे आपको आता है दिखा, बोलता है कि भाई मैं ऐसे फ़ोन में दिखा क्या कर रहा था, किससे चैटिंग वगैरह कर रहा था। और वैसे सिचुएशन में यदि आप लोग अपने फ़ोन को ऐसे अनलॉक करके उस पर्सन को दोगे ना, तो आपके फ़ोन का सारा का सारा apps automatically hide हो जाएगा, जैसा कि मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं अभी मैं अपने फ़ोन में न सारे के सारे ऐप्स को नॉर्मली यूज कर पा रहा हूँ और जैसे कि मैं अपना व्हाट्सएप वगैरह भी ओपन कर पा रहा हूँ। और जैसे कोई पर्सन आया मैं अपना फ़ोन को ऐसे लॉक करता हूँ और मैं जैसे ही अनलॉक करता हूँ यहाँ मेरे फ़ोन के सारे के सारे ऐप्स एक एक करके यहाँ पे देख सकते हैं सारे के सारे ऐप्स हाइड हो जाएंगे। गाइस वो यहाँ पे देख सकते हैं मेरे जितने भी इंपॉर्टेंट वाले ऐप्स थे वो सारे के सारे हाइड हो चुके हैं। और जब भी मुझे इसे दोबारा वापस लाना हो तो बस यहाँ पे मैं डायल पैड में आऊँगा आऊँगा और यहाँ पे one two three four five पे बस ऐसे मैं कॉल कर दूंगा। यहाँ पे जैसे ही कॉल करूंगा ना तो कॉल को अब मैं जैसे ही डिस्कनेक्ट करूंगा तो मेरा सारा का सारा ऐप्स भी वापस आ जाएगा। यहाँ पे मैंने कॉल को डिस्कनेक्ट किया और यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं मेरा व्हाट्सअप आ चुका है, यूट्यूब वगैरह, फेसबुक, इंस्टाग्राम, सारे के सारे ऐप्स वापस आ चुके हैं। तो अब आप लोगों को पता चल गया होगा कि आज की वीडियो कितनी ज़्यादा तगड़ी होने वाली है। लेकिन हाँ, वीडियो को आप लोग बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। यदि वीडियो को आप लोग स्किप वगैरह करते हैं तो फिर आपका काम नहीं करने वाला है। यदि आप लोगों को अभी टाइम नहीं है तो बाद में देख लीजिएगा, कोई ऐसा इशू नहीं है, लेकिन वीडियो को स्किप नहीं करना है। तो अब मैं आप लोगों का इंट्रो में भी टाइम नहीं लूंगा, सीधे चलते वीडियो की तरफ लेकर। तो इसके लिए सबसे पहले आप लोगों को अपने फ़ोन में तीन एक्स्ट्रा ऐप को इंस्टॉल करना होगा। पहला हो गया Macrodroid, दूसरा हो गया ADB सेल और तीसरा हो गया Package name व्यूअर। ये तीनों ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिलेगा, तो आप लोग डायरेक्टली वहां से इसे इंस्टॉल कर लेंगे। ओके, इंस्टॉल करने के बाद सिंपली आपको अपने Macrodroid को ओपन करना है और इसके सारे के सारे परमिशंस वगैरह आपको अलाउ कर देने हैं। ओके, अलाउ कर देते हैं। अलाउ करने के बाद यहाँ पे टेम्पलेट के सेक्शन में आएंगे और यहाँ पे बस आपको सर्च कर देना है ऊपर में, यहाँ पे जो सर्च, यहाँ पे जो सर्च का आइकन ये वाला, इस पे आप लोग सर्च करके यहाँ से बस आपको रूट ऐसे सर्च कर लेना है। ओके, सर्च करने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे एक बना बनाया टेम्पलेट आपको देखने को मिल जाएगा, enable disable system apps without root. बस आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे नीचे जो प्लस वाला आइकन है सिंपली इस पे क्लिक करके इसे अपने मैक्रो के सेक्शन में ऐड कर लेना है। यहाँ से बैक आएंगे और यहाँ पे देखने को मिल जाएगा मैक्रो, इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला मैक्रो ऐड हो चुका है। अब यहाँ पे इस पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे कुछ बातें जो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, आप लोग थोड़ा ध्यान से समझेंगे। सबसे पहले आपको करना ये होगा कि अब आपको अपने फ़ोन का डेवलपर ऑप्शन में जाके यूएसबी डिबगिंग वाले सेटिंग को ऑन करना होगा। तो वो कैसे करते हैं अब मैं आपको वो बता देता हूँ। सिंपली आप लोग अपनी सेटिंग में आएंगे और यहाँ से अबाउट फ़ोन के सेक्शन में आएंगे और यहाँ पे देखने को मिलेगा सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन। यहाँ पे बिल्ड नंबर का जो ऑप्शन है इस पर आप लोग छः से सात बार टैप करेंगे तो यहाँ पे आपका डेवलपर ऑप्शन ऑन करने का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। फिर बैक आएंगे और यहाँ पे फिर बैक, और यहाँ पे सिस्टम में आने के बाद यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन वाले ऑप्शन में आ जाएंगे। और सभी फ़ोन का थोड़ा सा डिफरेंट मेथड होता है कि डेवलपर ऑप्शन वगैरह ऑन कैसे किया जाता है, तो आप लोग थोड़ा सा चेक कर लेंगे अपने फ़ोन को। ओके, अब यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पे देखने को मिल जाएगा यूएसबी डिबगिंग, ये वाला जो ऑप्शन है सिंपली आपको इस वाले ऑप्शन पे ऐसे क्लिक कर देना है, इनेबल कर देना है। तो चलिए मैं इसे इनेबल कर देता हूँ। अब यहाँ पे आपको करना ये होगा, फिर से Macrodroid वाले यहाँ पे आ जाना होगा। अब यहाँ पे एक बात ध्यान देने वाली बात यह है कि जिनका फ़ोन रूट किया हुआ है उनको तो कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है, लेकिन जिनका फ़ोन रूट किया हुआ नहीं है उनको एक लैपटॉप की ज़रूरत पड़ेगी। बस टेंशन नहीं लेना आप लोगों को, एक से दो मिनट के लिए किसी भी फ्रेंड का लैपटॉप उधार मांग के ले आएगा, बस एक से दो मिनट के लिए, बार बार आपको लैपटॉप की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली। और जिनका की फ़ोन रूट किया हुआ है वो लोग क्या करेंगे, जहाँ तक कि मैं लैपटॉप का काम कर रहा हूँ वहाँ तक वो लोग वीडियो को स्किप कर देंगे। अब आपको करना ये होगा कि जिनका फ़ोन रूट नहीं किया हुआ है, सिंपली आपको अपने फ़ोन को अपने पीसी के साथ ही यूएसबी केबल के साथ कनेक्ट कर लीजिए।
जब आप लोग अपने फ़ोन को पीसी के साथ कनेक्ट कर लेंगे, अब आप लोगों को करना ये होगा कि कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है और वहाँ पे आपको सर्च कर लेना होगा S D K platform tool for Windows, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे आपको पहली ही वेबसाइट देखने को मिलेगी S D K platform tool वाले भी, सिंपली आपको बस इस पर क्लिक कर देना है। तो चलिए इस पर क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट करना है, यहाँ पे आपको एक डाउनलोड का बटन देखने को मिल जाएगा यहाँ पे राइट साइड में। ओके, तो चलिए हम लोग थोड़ा सा वेट करते हैं। ओके, तो यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोड का एक ऐसा ही ऑप्शन देखने को मिलेगा। बस आप लोग जैसे यहाँ पे डाउनलोड वाले बटन पे क्लिक करेंगे ना, आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा download S D K platform tool for Windows. इस पर क्लिक करके आपको ये वाली एस डी के का प्लेटफॉर्म टूल जो है ये वाला आपको इंस्टॉल कर लेना है। ओके, जब आप लोग डाउनलोड कर लेंगे तो यहाँ पे आपको ये जिप फाइल में देखने को मिलेगा, तो सिंपली आपको इसे एक्सट्रैक्ट कर लेना है। मैंने ऑलरेडी एक्सट्रैक्ट किया हुआ है। अब आपको करना ये होगा, ये फोल्डर को सिंपली आपको ओपन करना है। तो चलिए इसे ओपन कर लेते हैं। ओके, ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा प्लेटफॉर्म टूल। सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद बस आपको सी एम डी टाइप करके देन एंटर पे बस आपको प्रेस कर देना है। ओके, आपका कमांड फॉर्म ओपन हो जाएगा। अब मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे आपको कुछ कमांड भी रन करने होंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग ये चेक कर लेंगे कि मेरा फ़ोन जो है यहाँ पे पीसी के साथ कनेक्टेड है कि नहीं, अच्छे तरीके से ये काम कर रहा है कि नहीं। तो वो चेक करने के लिए यहाँ पे आपको रन करना होगा ADB। ओके, यहाँ पे सर्च करते हैं। Okay, ADB devices I C E S कुछ इस तरह से, और देन एंटर। जैसे एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे देखने को मिलेगा लिस्ट ऑफ अटैच, और यहाँ पे आपका डिवाइस का नंबर वगैरह शो हो जाएगा, तो मतलब आपका डिवाइस कनेक्टेड है। या तो आप लोग जैसे एंटर पे प्रेस करेंगे ना तो हो सकता है आपके फ़ोन में ओके वगैरह करने का एक ऑप्शंस वगैरह देखने को मिले। ओके, तो आप लोग जैसे ओके करेंगे तो यहाँ पे आपका ये डिवाइस अटैच शो हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको जो नेक्स्ट कमांड रन करना है वह है यहाँ पे आपको लिखना है ADB, यहाँ पे टी सी पी I P और यहाँ पे फाइव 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 और यहाँ पे चार बार पाँच लिख के बस आपको देन एंटर पे प्रेस कर देना है। बस आपका काम हो गया गाइस।
और यहाँ पे आपके फ़ोन में एक ऑप्शंस वगैरह आएंगे अलाउ वगैरह करने के, सिंपली आपको बस अलाउ वाले ऑप्शंस पे क्लिक कर देना है। अब आपका पीसी का काम खत्म हो गया। अब ये आप लोग नॉर्मली ऐसे बस आपको ये कट करके जिसका पीसी है भाई नॉर्मली अब आपको उसे वापस कर देना है।
जब आपके लैपटॉप का काम खत्म हो जाएगा तो यहाँ से उन लोगों सभी को प्रोसेस करना है जिनका फ़ोन रूट है या फिर जिनका फ़ोन अनरूट है, सभी को यहाँ से सेम प्रोसेस करना है। ओके, फिर से Macrodroid को आप लोग ओपन करेंगे और यहाँ पे ये जो ADB सेल वाला जो ऑप्शन से दिख रहा है यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा दिस एक्शन will enable. ये जो इनेबल वाला ऑप्शन है सिंपली आपको इस पर क्लिक करना और यहाँ से बस आपको इसे डिलीट कर देना है। ओके, अब यहाँ से फिर से ADB सेल कमांड को ऐसे टैप करेंगे और यहाँ पे कॉन्फ़िगर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा ADB सेल कमांड, और ध्यान रहे आपके फ़ोन में ये वाला ADB सेल वाला ऐप जरूर से इंस्टॉल रहना चाहिए। ओके, अब यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा नीचे com dot Xiaomi dot scanner. तो यहाँ पे आपको एक बात यह करना है कि आप लोग जिस भी ऐप्स को हाइड करना चाहते हैं उसका Package name इसके साथ रिप्लेस करना होगा। फॉर एग्जांपल जैसे कि मैं आपको बताता हूँ कि जैसे कि मुझे व्हाट्सएप को ऐसे हाइड करना है तो व्हाट्सएप का Package name देखने के लिए यहाँ पे Package name वाले ऐप को आपको ओपन करना है और यहाँ पे सर्च कर लेना है ऐसे व्हाट्सएप। ओके, यहाँ से मैं सर्च कर लेता हूँ ऐसे व्हाट्सएप, और यहाँ पे ये जो ऐसे टैप करके टिक करके यहाँ से नीचे इसको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद ऐसे नोटपैड में इसे ओपन करके यहाँ से ऐसे पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पे ऊपर और नीचे वाला ये जो दिख रहा है ऐप इसको ऐसे कट कर देना है और यहाँ से ये जो नीचे लॉन्चर वाला दिख रहा है बस यहाँ से इसे भी डिलीट आपको कर देना है। तो यहाँ पे व्हाट्सएप का Package name हो गया यहाँ पे कॉम डॉट व्हाट्सएप, तो यहाँ पे कॉलम के बाद वाला पहले वाला ये ऐसे इसे इसे भी डिलीट कर देना है। तो व्हाट्सएप का Package name हो गया कॉम डॉट व्हाट्सएप, सिंपली इसे टैप करेंगे और यहाँ से बस इसे कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद यहाँ से फिर से Macrodroid वाला ऐप को ओपन करेंगे और यहाँ से ये जो है कॉम डॉट स्वामी इसे डिलीट करके यहाँ से नेम को रिप्लेस करके यहाँ पे आपको डाल देना है। जिस भी ऐप्स को हाइड करना चाहते हैं उसका Package name ऐसे डाल के बस देन यहाँ से ऐसे आपको टिक कर देना है, देन ओके। अब जैसे कि मैं चाहता हूँ कि मैं मेरा फेसबुक भी ऐसे हाइड हो जाए, तो यहाँ पे अभी मैंने देख सकते हैं अभी फेसबुक वगैरह भी है, तो मैं इसे भी हाइड करना चाहता हूँ, तो इसका भी Package name आपको कॉपी कर लेना है। तो चलिए यहाँ से इसे अनटिक करते हैं और यहाँ से फेसबुक को ऐसे सर्च कर लेते हैं। ओके, फेसबुक, ओके, ऐसे टैप करते हैं और इसका भी Package name को यहाँ से मैं कॉपी कर लेता हूँ, इसके नीचे ऐसे पेस्ट कर देते हैं। तो ऊपर वाला ऐसे ऐप नेम ऐसे डिलीट करते हैं और नीचे ये जो लॉन्चर है इसे भी हम लोग डिलीट करते हैं और यहाँ से हमारा Package name हो गया यहाँ पे कॉम डॉट फेसबुक वाल से। ओके, यहाँ से सिंपली से ऐसे कॉपी कर लेते हैं। ओके, कॉपी करने के बाद यहाँ पे आपको एक बात यह ध्यान देना होगा, फिर से ये जो आपका ADB सेल्ड कमांड है इसको आपको कॉपी कर लेना होगा। तो यहाँ पे ऐसे टैप करेंगे और यहाँ पे देखने को मिल जाएगा कॉपी, कॉपी करेंगे और यहाँ पे फिर से ऊपर देखने को मिल जाएगा एक्शन के साइड में ऐसे पेस्ट का, तो यहाँ पे सेम कमांड आपका ऐसे पेस्ट हो जाएगा। फिर से इसे टैप करके इसे कॉन्फ़िगर पे क्लिक करके यहाँ से फिर से आपको नेम को रिप्लेस कर लेना होगा। ओके, कॉम डॉट व्हाट्सएप है तो यहाँ से मैं फेसबुक को ऐसे डाल देता हूँ।
तो आप लोग जितने भी ऐप्स को ऐसे हाइड करना चाहते हैं सेम ऐसे इसका कमांड को कॉपी करेंगे और यहाँ पे बस कॉन्फ़िगर पे क्लिक करके वो नेम को रिप्लेस कर देना है। अब यहाँ पे ऊपर आपको देखने को मिलेगा एक ट्रिगर वाला ऑप्शन और ये जो पहले वाला ट्रिगर है इसे टैप करके इसे डिलीट कर देते हैं और यहाँ से आपको नया ट्रिगर वाले ऑप्शन पे प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको आप लोग अपने अकॉर्डिंग जो भी ट्रिगर देना चाहे वो दे सकते हैं। जैसे कि मैं चाहता हूँ कि मैं अपने फ़ोन को जैसे ही अनलॉक करूँ मेरा कि सारा का सारा ऐप्स वगैरह हाइड हो जाए, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ screen unlock, okay screen unlock, बस यहाँ से मैं टिक कर देता हूँ। यहाँ पे आप लोग अपने अकॉर्डिंग जो चाहते हैं, यहाँ पे चाहते हैं कि गलत पासवर्ड देने से वो हमारा फ़ोन अनलॉक हो जाए, या फिर आप लोग जो चाहते हैं कि वो जैसे ही आप लोग काम कर यहाँ पे ट्रिगर में डालेंगे वो करते ही आपका फ़ोन यहाँ से सारा का सारा ऐप्स वगैरह हाइड हो जाएगा। जैसे मैं चाहता हूँ कि टैप करते हैं और जैसे मैं चाहता हूँ कि फेल लॉग इन अटैम्प्ट, यहाँ पे जैसे ये वाला ऑप्शन पे यदि मैं क्लिक कर देता हूँ तो मैं गलत पासवर्ड वगैरह डालूंगा तो ऐप्स वगैरह हाइड हो जाएंगे। तो अभी मैं ये नॉर्मल रहने देता हूँ। अब यहाँ पे नीचे एक बात यह ध्यान देनी है आपको कि जब आप लोग सारा का सारा ऐप्स वगैरह हाइड वगैरह यहाँ पे सेट कर देंगे तो यहाँ पे टिक वाला जो ऑप्शन है सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। ओके, तो चलिए इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ और यहाँ से ये नॉर्मली अभी मैं कट कर देता हूँ। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पे जैसे ही मैं अपने फ़ोन का screen Un-Lock करूंगा ये सारा का सारा ऐप्स मेरा हाइड हो जाएगा। मेरा व्हाट्सएप और फेसबुक दोनों ऐप्स हाइड हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी व्हाट्सएप भी शो हो रहा है और यहाँ पे फेसबुक भी शो हो रहा है। अब मैं स्क्रीन को अनलॉक करता हूँ और देखते हैं ऐप्स वगैरह हाइड होता है या नहीं। ओके, ये नॉर्मल है हमारा और यहाँ से ऐसे स्क्रीन ये मेरा हुआ अनलॉक और यहाँ पे थोड़ा सा वेट करते हैं और यहाँ पे ये फर्स्ट टाइम ये आपको अलाउ करना होगा, ये फर्स्ट टाइम ही, उसके बाद बार बार आपको अलाउ नहीं करना होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये ऐप्स आपका हाइड हो चुका है और ये ऐप्स आपको कहीं भी नहीं मिलेगा। ऐसे आप लोग सर्च वगैरह भी करेंगे तो यहाँ पे व्हाट्सएप वगैरह तो यहाँ पे नहीं मिलेगा और यहाँ पे फेसबुक वगैरह भी सर्च करते हो तो यहाँ पे देखते हैं ऐप्स वगैरह नहीं आएगा। तो अब मैं आपको बता देता हूँ इसे आपको वापस कैसे लाना है, ये भी आपको बहुत ही ज़्यादा जानना इंपॉर्टेंट है। तो सिंपली आपको फिर से Macrodroid वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और ये वाला जो मैक्रो सिंपली आपको इसे टैप करना है और यहाँ से देखने को मिल जाएगा क्लोन मैक्रो, इस पर टैप करके यहाँ से सबसे पहले तो आपको इसे रीनेम कर देना है ताकि आपको पता चले ये हमारा अनहाइड ऐप्स वाला है। ओके, अनहाइड ऐप्स को अनहाइड करने के लिए ओके नेम रीनेम कर लेंगे। और यहाँ पे आपको ये जो ट्रिगर वाला ऑप्शन है, आपके लोग कब चाहते हैं कि आपका ऐप्स अनहाइड हो जाए तो यहाँ पे इसे डिलीट कर देते हैं और फिर से न्यू ट्रिगर पे सेट करते हैं। और यहाँ पे जैसे मैं चाहता हूँ कि मैं कॉल कोई भी नंबर पे कॉल लगाऊं, कोई सीक्रेट नंबर पे, तो हमारा ऐप्स अनहाइड हो जाए। तो उसके लिए यहाँ पे मैं कॉल आउट गोइंग, यहाँ पे बहुत सारे आपको मिल जाएंगे तो आप लोग अपने अकॉर्डिंग भी सेट कर सकते हैं। तो मैं कॉल आउट गोइंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ, सेलेक्ट एनी नंबर, और यहाँ पे आप लोग अपने अकॉर्डिंग कोई भी कोड वगैरह डाल दे। तो यहाँ पे one two three four five पे मैं जैसे ही कॉल करूँगा मेरा apps unhide हो जाएगा। Then okay, लेकिन अभी भी आपका पूरा काम नहीं हुआ है। फिर से आप लोग ऐसे टैप करेंगे अपने ADB सेल कमांड पे, फिर से कॉन्फ़िगर में आएंगे और यहाँ पे आपको ये जो पीएम डिसेबल वाला जो ऑप्शन से दिख रहा है, यहाँ से ऊपर वाला जो लाइन, सिंपली आपको इसे पीएम इसे हटा देना है और यहाँ से पीएम इनेबल कर देना है, E N A B L E कुछ इस तरह से। और then यहाँ पे फिर से आपको ओके टिक कर देना है। ओके, और ये फिर दूसरा वाला भी कुछ इस तरह से कॉन्फ़िगर में आते हैं और यहाँ से ऊपर वाला लाइन को ऐसे थोड़ा सा चेंजेस करना है बस, P M enable E N A B L E, then यहाँ से टिक कर देता हूँ, बस आपका काम हो गया। और नीचे एक बात यह ध्यान देना, आपको टिक वाले ऑप्शन पे जरूर से क्लिक करना है। तो चलिए हमारा सारा का सारा कंप्लीटली सेटअप सब कुछ फाइनली हो गया। अब मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी apps वगैरह तो बिल्कुल भी शो नहीं हो रहा है, लेकिन अब मैं जैसे ही one two three four five पे कॉल करूंगा हमारा apps यहाँ पे शो हो जाएगा। तो यहाँ पे कॉल करता हूँ, ओके,
द्वारा डायल किया गया नंबर अमान्य है। कृपया डायल
तो यहाँ पे हमारा अब ओपन करता हूँ इसे, तो यहाँ पे आपको दिखाता हूँ। थोड़ा सा वेट करते हैं, फिर से एक बार मैं कॉल कर देता हूँ। ओके,
डायल किया गया नंबर
और एक बात मैं आपको बता दूं, यदि ऐसे apps वगैरह शो नहीं हो रहे हैं, यहाँ पे कॉल वगैरह भी कर रहे हैं तो apps वगैरह शो नहीं हो रहे, तो कहीं ना कहीं आपके Macrodroid में परमिशन वगैरह मिसिंग, मिसिंग होगा। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा परमिशन का, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। ओके, और यहाँ से आपको परमिशंस वगैरह अलाउ कर देने हैं। तो इस पर टैप करते हैं, यहाँ पे गाइस देख सकते हैं परमिशंस वगैरह अलाउ करने के लिए बोला जा। अब मैं आपको दिखाता हूँ, मैं फिर से एक बार ट्राई करता हूँ, कॉल पे क्लिक करता हूँ।
द्वारा डायल किया गया नंबर अमान्य है।
ओके,
कृपया डायल किए गए नंबर की जांच।
अब मैं इसे कट करता हूँ, अब मैं आपको दिखाता हूँ। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं तो गाइस बूम, यहाँ पे देख सकते हैं हमारा व्हाट्सएप आ चुका है और यहाँ से हमारा फेसबुक ये भी आ चुका है। और यहाँ पे यदि यह आपका बार बार यहाँ पे डिस्टर्बिंग दे रहा है तो इसके नोटिफिकेशन को आप लोग ऐसे ऑफ भी कर सकते हैं, यानी कि किसी को कुछ पता भी नहीं चलेगा। ओके, अब मैं दिखाता हूँ, जैसे कि apps वगैरह, फिर से मैं फ़ोन को ऐसे लॉक करता हूँ और मैं जैसे ही फ़ोन को ऐसे अनलॉक करूँगा तो यह हमारा apps वगैरह हाइड हो चुका होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं व्हाट्सअप गया, फेसबुक भी, ये भी गायब हो गया। और मैं जैसे यहाँ पे अब कॉल करूँगा one two three four five पे,
डायल किया गया नंबर अमान्य है। कृपया डायल किए गए
ओके, और यहाँ से मैं ऐसे कॉल जैसे ही कट करूँ, कट करूँगा तो यहाँ पे हमारा ये apps आ चुका होगा। यहाँ पे देख सकते हैं व्हाट्सअप और फेसबुक दोनों के दोनों ऐप आ चुके हैं। तो इसी तरह से आप लोग जितने भी apps को हाइड वगैरह करना चाहते हैं ना, तो बहुत इजीली आप लोग सारे के सारे apps को अपने फ़ोन में हाइड कर सकते हैं। और सही बताऊँ तो यदि आप लोग अपने दोस्तों के सामने कर दिए ना भाई, तो वो चौंक ही जाने वाला है। तो आप लोग एक बार ट्राई करके देख सकते हैं। तो सबसे पहले आप लोग नीचे या कमेंट्स करके बताइएगा ये वीडियो आप लोगों को कैसे लगी, पसंद आई होगी तो एक प्यारा सा लाइक जरूर से कीजिएगा। चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इसी तरह के नए नए कंटेंट देखने के लिए बेल आइकन पे ऑल पे भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि आप सभी को आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन वगैरह मिलता रहे। और हाँ, सब्सक्राइब यार आप लोग जरूर से प्लीज़ जरूर से कर दीजिएगा, हंड्रेड के ना बस जल्दी से पूरे करने, तो सब्सक्राइब करना आप लोग बिल्कुल ना भूलें। और वीडियो में यदि कहीं भी डाउट वगैरह हो तो आप लोग वो भी नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसे और भी अच्छे से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। और ये जितने भी ऐप्स वगैरह इस वीडियो में मैंने बताए थे तो आप लोग इसे मेरे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन होकर बहुत इजीली डायरेक्टली इंस्टॉल कर पाएंगे। और यदि आप लोग मेरे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन वगैरह भी हो जाते हैं ना तो वहाँ पे मैं सारे के सारे ऐप्स सबसे पहले प्रोवाइड कर देता हूँ। वीडियो बनाने से पहले मैं वहीं पर प्रोवाइड कर दिया करूँगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.